हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी लोगों का study iq पर। studyIQ के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं। मैं शुभम सरथालिया एक और विषय पे, एक और टॉपिक पे बात करने के लिए आ गया हूं। दोस्तों, आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम के माध्यम से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है, कोई आपकी क्वेरी है, आप मुझसे यहाँ पर पूछ सकते हैं। दोस्तों, हम बात करने वाले हैं gas authority of India limited GAIL की एक first of its kind project के बारे में। गेल ने, gas authority of India limited ने एक ऐसी परियोजना शुरू की है जहां पर Natural Gas के साथ में हाइड्रोजन को जो है वो ब्लेंड किया जाएगा और इसको एज अ फ्यूल इस्तेमाल किया जाएगा। विस्तार से इस विषय पे चर्चा करेंगे। भारत का अपने आप का पहला ये प्रोजेक्ट है, first of its kind project है, तो क्या इसके लाभ होंगे, किस तरीके से इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा, ये सभी बातों को विस्तार से यहाँ डिस्कस करेंगे। दोस्तों, अगर आप सिविल सर्विसेज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, 2022 के UPSC exam को आप टारगेट कर रहे हैं, study I Q dot com या studyIQ की ऐप पर आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल हैं। इन कोर्सेज में Enrol करें और अपनी प्रिपरेशन को बहुत शानदार बनाएं। तो हाल ही में gas authority of India limited ने अपना पहला maiden project of mixing hydrogen into the natural gas जो है वो शुरू किया है। इंदौर मध्य प्रदेश में इस सिस्टम को जो है वो शुरू किया गया है। Natural Gas पाइपलाइंस के अंदर अब हाइड्रोजन को ब्लेंड किया जाएगा और एक ब्लेंडेड फ्यूल जो है ये घरों में और कमर्शियल यूजेस के लिए सप्लाई किया जाएगा। इससे एग्जिस्टिंग, क्योंकि, अ, gas authority of India limited का एक वेल कनेक्टेड इंफ्रास्ट्रक्चर है गैस पाइपलाइंस का, जितने भी हमारे बड़े शहर हैं वहां पर ऑलरेडी गैस पाइपलाइंस जो है वो मौजूद है, जिनके जरिए गैस जो है वो अलग-अलग एरियाज तक पहुंचाई जाती है। इसी एग्जिस्टिंग गैस पाइपलाइन नेटवर्क का इस्तेमाल करते हुए इसी में Natural Gas के साथ-साथ हाइड्रोजन की ब्लेंडिंग करके एक पायलट प्रोजेक्ट जो है वो इंदौर मध्य प्रदेश से, अ, गेल के द्वारा शुरू किया गया है। Hydrogen blended natural gas will be supplied to Avantika Gas Limited, one of GAIL's joint venture with Hindustan Petroleum Corporation Limited, for retailing of CNG to automobiles and piped natural gas to households in Indore. तो क्या होगा कि गेल जो है वो हाइड्रोजन को ब्लेंड करेगा Natural Gas के साथ और उसके बाद ये हाइड्रोजन ब्लेंडेड Natural Gas जो है, हाइड्रोजन Natural Gas जो है इसको सप्लाई किया जाएगा। गेल की ही एक, अ, subsidiary company Avantika gases limited के साथ, ये अवंतिका गैसेस लिमिटेड को सप्लाई किया जाएगा ये हाइड्रोजन ब्लेंडेड Natural Gas, जो कि HPCL Hindustan petroleum corporation limited के साथ ज्वाइंट वेंचर में मिलके इस hydrogen blended natural gas को सीएनजी स्टेशंस तक और हाउस होल्ड्स तक इंदौर शहर में पहुंचाएगी। तो gas authority of India limited का ये पूरा का पूरा, अ, प्रोजेक्ट है। मेन चीज इस प्रोजेक्ट में यह है कि Natural Gas में अब हम हाइड्रोजन ब्लेंड कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं वो हम अभी आगे देखेंगे, क्या इसके बेनिफिट्स है, और अगर ये पायलट प्रोजेक्ट सक्सेसफुली इंप्लीमेंट हो जाता है तो आने वाले समय में अलग-अलग शहरों में इस तरीके की, अ, डेवलपमेंट्स जो है वो देखी जाएँगी। तो in line with National Hydrogen Mission, GAIL Authority of India Limited has started hydrogen blending. Hydrogen का सम्मिश्रण जो है वो शुरू किया गया है और सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क, जिसको सी जी डी नेटवर्क कहा जाता है, यानी कि शहरों के अंदर ऑलरेडी जो गैस पाइपलाइन नेटवर्क है, गैस डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है, उस नेटवर्क का इस्तेमाल करते हुए अभी तक उसमें सिर्फ Natural Gas जो है वो सप्लाई की जाती थी, अब इसमें हाइड्रोजन ब्लेंडेड Natural Gas जो है वो सप्लाई होगी। तो कमर्शियल फिजिबिलिटी जो है वो इसकी इस पायलट प्रोजेक्ट के तहत जो है वो देखी जाएगी। और गैल, अ, गेल ने ये हाइड्रोजन ब्लेंडिंग स्टार्ट करी है। हाइड्रोजन ब्लेंडिंग क्या है पहले हमको ये समझना होगा। हाइड्रोजन आप जानते हैं जीरो कार्बन फ्यूल है। अगर हम हाइड्रोजन को बर्न करते हैं तो बिना किसी कार्बन एमिशन के ये बर्न होता है, इस वजह से इसको फ्यूल के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता था। काफी सारी जितनी भी हमारी फ्यूल रिलेटेड रिक्वायरमेंट्स है, अ, खासकर ऑटोमोबाइल सेक्टर में, वहाँ पर हम हाइड्रोजन को एज अ फ्यूल जो है वो यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये जीरो कार्बन फ्यूल है, किसी प्रकार का प्रदूषण पॉल्यूशन इससे जो नहीं होता है, तो जीरो एमिशन फ्यूल है, हम हाइड्रोजन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम हाइड्रोजन को ब्लेंड कर रहे हैं कंप्रेस्ड Natural Gas के साथ में। इसका क्या लाभ होगा? Hydrogen enriched compressed natural gas will ensure 70% more reduction in carbon emission as compare to CNG. तो जो बिगेस्ट एडवांटेज होगा इस ब्लेंडिंग का वो ये है कि जो हम नॉर्मल सीएनजी का जब कंबस्शन होता है उससे काफी ज्यादा कार्बन एमिशन होती है, लेकिन अगर इस सीएनजी में हाइड्रोजन को ब्लेंड कर दिया जाए तो 70% तक कार्बन एमिशन जो है वो कम हो सकती है, यानी कि प्रदूषण या, अ, जो एमिशन है जो एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाते हैं उनमें कमी आ सकती है। तो नॉर्मली क्या होता है कि Natural Gas इसका मेन कंपोनेंट मीथेन है, उसकी बर्निंग किस तरीके से होती है, कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन जो है इसमें सबसे ज्यादा होता है जब भी Natural Gas को बर्न किया जाता है। इस इक्वेशन के माध्यम से हम समझ सकते हैं मीथेन की burning in the presence of oxygen leads to carbon dioxide plus water. लेकिन यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये सबसे हार्मफुल है क्योंकि इससे काफी ज्यादा नुकसान एनवायरनमेंट को हो रहा था और it is not a clean source of energy. तो हमको एनर्जी तो मिल रही थी लेकिन क्लीन एनर्जी सोर्स नहीं था क्योंकि कार्बन एमिशन हो रहा था। लेकिन अगर इस ही Natural Gas में हम हाइड्रोजन ब्लेंड कर देते हैं तो ये जो कार्बन एमिशन है उसको 70% तक रिड्यूस किया जा सकता है, जो सबसे बड़ी एडवांटेज है। तो blending integrates concentration of hydrogen into existing natural gas pipeline and reduces carbon intensity of methane, क्योंकि मीथेन की सबसे मेन कंपोनेंट है Natural Gas का, तो मीथेन की कंपोजिशन में कार्बन इंटेंसिटी कम हो जाती है अगर उसके अंदर हाइड्रोजन को ब्लेंड कर दिया जाता है। तो हमारे पास अब नेचुरल गैस के साथ में ही एक क्लीन फ्यूल जो है वो मिलेगा, जिससे कार्बन एमिशन को कम कर चुके होंगे हम लोग। तो ये पूरा का पूरा आइडिया है इस प्रोजेक्ट के पीछे कि कार्बन एमिशन कम से कम हो नेचुरल गैस से, इस वजह से इस नेचुरल गैस में हाइड्रोजन जो है वो ब्लेंड की जा रही है। और गेल ने ब्लेंड करने का प्रोसेस जो है वो सिटी गैस स्टेशन इंदौर से शुरू किया है। यहां पर हाइड्रोजन को इंजेक्ट किया जा रहा है, लेकिन ये हाइड्रोजन कौन सा है? This is grey hydrogen but would be subsequently replaced by green hydrogen. अब शायद आप में से कुछ लोग इसके बारे में जानते भी हो, लेकिन हम विस्तार से समझेंगे क्या है ये ग्रे हाइड्रोजन, क्या है ये ग्रीन हाइड्रोजन, और एक ब्लू हाइड्रोजन भी होती है। इन सभी चीजों को हमें समझना होगा। तो अभी तक के लिए स्टोरी इतनी है कि हाइड्रोजन को ब्लेंड किया जाना है, इसके लिए जितनी भी नेसेसरी परमिशंस है वो गेल ने ऑलरेडी ले ली है। अब हाइड्रोजन को सिटी गैस स्टेशन इंदौर में इंजेक्ट किया जाएगा कंप्रेस्ड नेचुरल गैस के साथ। लेकिन हमने बात करी कि यहाँ पे गेल जो है अभी ग्रे हाइड्रोजन का इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन सब्सीक्वेंटली इसको ग्रीन हाइड्रोजन से रिप्लेस किया जाएगा। तो समझना होगा green hydrogen, blue hydrogen, grey hydrogen दरअसल है क्या। तो सबसे पहले आती है ग्रे हाइड्रोजन। ग्रे हाइड्रोजन क्या है? हाइड्रोजन को ऑब्टेन करने के हमारे पास अलग-अलग तरीके हैं, जिसमें सबसे पहला तरीका क्या है, हम नेचुरल गैस से हाइड्रोजन जो है वो ऑब्टेन कर सकते हैं, लेकिन इस पूरे के पूरे प्रोसेस में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है। हमको हाइड्रोजन चाहिए, क्यों चाहिए? क्योंकि हाइड्रोजन एक क्लीन एनर्जी फ्यूल है, इससे किसी प्रकार का एमिशन नहीं होगा जब हम इसको बर्न करेंगे। लेकिन अगर हाइड्रोजन को ऑब्टेन करते टाइम ही ऑलरेडी बहुत सारा कार्बन डाइऑक्साइड जो है एनवायरनमेंट में रिलीज हो जाता है, तो जिस काम के लिए, जिस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें हाइड्रोजन चाहिए, वो प्रॉब्लम अपने आप पहले ही क्रिएट हो जाता है बिफोर हैंड। तो एक तरीका क्या था कि हम नेचुरल गैस या कोल से इसको ऑब्टेन कर सकते थे, लेकिन इस प्रोसेस में कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो एनवायरनमेंट के अंदर रिलीज हो जाता था। इस तरीके से प्राप्त की गई हाइड्रोजन, जिसको प्राप्त करने की प्रक्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रहा है, इसको कहा जाता है ग्रे हाइड्रोजन। इससे एक स्टेप हम आगे गए, हमने सोचा कि कुछ ऐसा करते हैं कि इस कार्बन डाइऑक्साइड को हम एनवायरनमेंट में रिलीज ना करें, इसको कहीं कैप्चर कर लें। इस प्रोसेस से बनाई गई ब्लू हाइड्रोजन, यहां पर बिल्कुल सिमिलर प्रोसेस फॉलो किया जा रहा है, लेकिन यहां पर डिफरेंस क्या है, जैसे ही इस हाइड्रोजन को ऑब्टेन करने के प्रोसेस में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है, इसको इमीडिएटली कैप्चर कर लिया जाता है। यानी कि अब इस कार्बन डाइऑक्साइड को एनवायरनमेंट में रिलीज नहीं होने दिया जा रहा, यानी कि ये नुकसान जो है, जो ग्रे हाइड्रोजन से हो रहा था वो ब्लू हाइड्रोजन में नहीं होता है। दोनों प्रोसेसेस बिल्कुल सेम है, कार्बन डाइऑक्साइड की एमिशन हो रही है, एक ग्रे हाइड्रोजन के केस में हम कार्बन डाइऑक्साइड को एनवायरनमेंट में रिलीज कर रहे हैं, ब्लू हाइड्रोजन में हम कार्बन डाइऑक्साइड को एनवायरनमेंट में रिलीज नहीं कर रहे हैं। तो ये हो गई ग्रीन और ब्लू, सॉरी ग्रे और ब्लू हाइड्रोजन। फिर आती है तीसरा टाइप जो है ग्रीन हाइड्रोजन। ग्रीन हाइड्रोजन जो है वो सबसे अलग तरीका है हाइड्रोजन को ऑब्टेन करने का, इसको कहा जाता है इलेक्ट्रोलिसिस। हमने पहले भी कुछ आर्टिकल्स में इलेक्ट्रोलिसिस के बारे में बात करी है। इलेक्ट्रोलिसिस दरअसल प्रोसेस क्या है? इलेक्ट्रोलिसिस एक प्रोसेस है जिससे हम हाइड्रोजन ऑब्टेन करते हैं वाटर से। अब आप सभी जानते हैं water is hydrogen plus oxygen. अगर हम इस पानी से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अलग कर देते हैं तो we have hydrogen as a fuel available. हमारे पास hydrogen as a fuel available हो जाएगा। और हाइड्रोजन को कैसे अलग किया जा सकता है ऑक्सीजन से, इस प्रोसेस को कहा जाता है इलेक्ट्रोलिसिस। बड़ा सिंपल सा प्रोसेस है। इलेक्ट्रिक करंट को पानी के अंदर पास करवाया जाता है और इससे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन आपस में अलग हो जाते हैं और हमारे पास हाइड्रोजन जो है वो ऑब्टेन हो जाती है। यानी कि यहां पर किसी प्रकार का एमिशन नहीं है। लेकिन एक प्रॉब्लम यहां पर आती है कि इलेक्ट्रिसिटी जब हम पास करा रहे हैं, हमको देखना होगा कि इस इलेक्ट्रिसिटी का सोर्स क्या है। कहीं ये इलेक्ट्रिसिटी जो है वो फॉसिल फ्यूल से तो नहीं आ रही है। मान लीजिए हमने पूरा का पूरा प्रोसेस किया हाइड्रोजन ऑब्टेन करने का, क्यों? क्योंकि हमको कार्बन एमिशन को कम करना था जो हाइड्रोजन की मदद से हो सकता था। लेकिन उस हाइड्रोजन को बनाने के लिए हमारे पास अगर हमने इलेक्ट्रोलिसिस का यूज किया तो हमने उसमें फॉसिल फ्यूल से बनी हुई इलेक्ट्रिसिटी यानी कि थर्मल पावर प्लांट में कोयला जला करके बिजली बनी, उस बिजली से हमने हाइड्रोजन बनाई, तो ऑलरेडी एमिशन जो है वो कोल बर्निंग में हो गया था। अगर इलेक्ट्रोलिसिस के प्रोसेस में जो पावर सोर्स है ये रीन्यूएबल एनर्जी से आता है, यानी कि सोलर एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी बन रही है, विंड एनर्जी से बन रही है, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी बन रही है, तो ये जो हाइड्रोजन है इसको कहा जाएगा ग्रीन हाइड्रोजन। I hope हमको समझ में आया होगा ग्रीन हाइड्रोजन क्या है। ऐसी हाइड्रोजन जो किसी प्रकार के फॉसिल फ्यूल को ना बर्न करके ऑब्टेन हुई हो, रीन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज की मदद से बनी हो, उसको ग्रीन हाइड्रोजन कहा जाता है। तो अभी करंटली क्योंकि पायलट प्रोजेक्ट है, जस्ट इसको स्टार्ट किया गया है, तो अभी जो हाइड्रोजन है वो ग्रीन हाइड्रोजन है, लेकिन ग्रेजुअली इसको शिफ्ट कर दिया जाएगा, सॉरी अभी प्रेजेंटली ग्रे हाइड्रोजन है, लेकिन इसको ग्रेजुअली शिफ्ट कर दिया जाएगा ग्रीन हाइड्रोजन के साथ, और उसके बाद ग्रीन हाइड्रोजन को ब्लेंड किया जाएगा सीएनजी के साथ में। ये पूरा का पूरा प्रोसेस है और इसका इस्तेमाल फिर अलग-अलग कामों के लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए, केमिकल इंडस्ट्रीज, एनर्जी के लिए, लिक्विफिकेशन, एक्सपोर्ट आदि के लिए किया जाएगा। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस है ब्लेंडिंग का, जिसमें नेचुरल गैस को ब्लेंड किया जा रहा है हाइड्रोजन के साथ में। अब प्रोसेस क्या होगा, हमारे पास क्लीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन है, इस हाइड्रोजन को हमने डिस्ट्रीब्यूशन पाइपलाइन में ब्लेंड किया जहां पर ऑलरेडी कंप्रेस्ड नेचुरल गैस मौजूद है। तो अब ये कंप्रेस्ड नेचुरल गैस जो है वो बन गई hydrogen blended compressed natural gas, और इसको अब अलग-अलग जगहों पे यूज किया जाएगा। नेचुरल गैस और क्लीन हाइड्रोजन, इन दोनों की प्रोडक्शन को कंबाइन कर दिया गया और इसका इस्तेमाल कमर्शियली, रेजिडेंशियली किया जा रहा है। क्या इससे लाभ है? लाभ मैंने आपको बताया कि कार्बन एमिशन जो है वो कम से कम हो जाएगा।
बाहर के देशों में इस टेक्नोलॉजी को ऑलरेडी इंप्लीमेंट किया जा चुका है, भारत के अंदर पहली बार ऐसा किया जा रहा था और करने वाली अथॉरिटी है गेल इंडिया, जो कि, अ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ओन्ड एक पीएसयू है। इसके द्वारा मध-, अ, मध्य प्रदेश इंदौर में पहली बार इसको इंप्लीमेंट किया जा रहा है। अब India is committing to achieve net zero carbon emission by 2070। Bharat का उद्देश्य है कि 2070 तक हमारी कार्बन एमिशन जो है वो जीरो हो, और इसी दिशा में इस प्रकार के प्रोजेक्ट्स जो हैं उनको एक, अ, ब्रेक थ्रू के रूप में देखा जा रहा है, क्योंकि यहां पर फ्यूल जो ऑब्टेन होंगे वो कार्बन एमिशन नहीं करेंगे। मैंने आपको बताया किस तरीके से कार्बन एमिशन उसमें नहीं होगा। It is expected that pilot project would help in creation of robust standard and regulatory framework in India to cover aspects of injecting hydrogen into natural gas. इस पायलट प्रोजेक्ट की मदद से ऐसी उम्मीद लगाई जा रही है कि एक पूरा का पूरा रोबस्ट स्टैंडर्ड फ्रेमवर्क तैयार हो जाएगा, जिसके आधार पर हम देश के अलग-अलग शहरों में इस प्रोसेस को इंप्लीमेंट कर पाएंगे और ग्रेजुअली ये प्रोजेक्ट्स जो हैं वो सभी शहरों के अंदर देखने को मिलेंगे। ये पूरा का पूरा प्रोजेक्ट जो है वो गेल इंडिया का है। तो गेल इंडिया के बारे में बात करेंगे। गेल इंडिया, जिसको पहले gas authority of India limited भी कहा जाता था, एक भारत सरकार की ओन्ड एंटरप्राइज है जो नेचुरल गैस कॉर्पोरेशन है। ये ministry of petroleum and natural gas के तहत आती है। सरकार के पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के अधीन, अ, मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम और नेचुरल गैस इसको ओन करता है। ये पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है। It is responsible for natural gas processing and distribution across India. देश के अंदर जितने भी नेचुरल गैस सोर्सेज है वहां से नेचुरल गैस को एक, अ, प्रोसेस करके अलग-अलग जगहों पर, चाहे रेजिडेंशियल हो चाहे कमर्शियल हो, उसको डिस्ट्रीब्यूट करने का काम जो है वो गेल द्वारा किया जाता है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। गेल जो है वो भारत की स्टार पीएसयूज में से एक है। आप जानते हैं जो बेस्ट परफॉर्मिंग पीएसयूज हैं या स्टार पीएसयूज हैं भारत की, उन्हें महारत्ना कहा जाता है। तो GAIL is one of the Maharatna. 1 फरवरी 2013 को गेल को महारत्ना का स्टेटस मिला था। देश के अंदर मात्र 10 पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज या पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स ऐसी हैं जिन्हें महारत्ना का दर्जा जो है वो हासिल है, जो स्टार, अ, पीएसयूज कहलाती हैं। तो आई होप आपने इसके बारे में सुना होगा। अगर आप जानते हैं तो डेफिनेटली कमेंट करके बताइएगा कि गेल के अलावा कौन-कौन सी महारत्ना पीएसयूज भारत के अंदर मौजूद है। तो दोस्तों ये पूरा का पूरा न्यूज आर्टिकल जिसमें हाइड्रोजन ब्लेंडिंग की बात की जा रही है और ये पायलट प्रोजेक्ट जो है वो मध्य प्रदेश में इंप्लीमेंट किया जा रहा है, ये हम समझ रहे थे। आई होप हमको विस्तार से ये आर्टिकल समझ में आया होगा। दोस्तों अगर आप सिविल सर्विसेज के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, study I Q dot com या study iq की ऐप पर आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल हैं। इन कोर्सेज में Enrol करें और अपनी प्रिपरेशन को बहुत बेहतर बनाएं। Thank you very much, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।